दूसरी चीज, कुछ ऐसे लोग मिलेंगे जिनके अंदर काम करने की इच्छा है लेकिन क्षमता नहीं है, इनको अपन डेवलप कर देंगे, है ना, सिखा देंगे इनको। तीसरी चीज, कुछ ऐसे होंगे जिनमें क्षमता है पर इच्छा नहीं है, इनको एनकरेज करेंगे हम। और कुछ ऐसे हैं जिनके पास ना इच्छा ना क्षमता, इनको हटा दो यहां से, इनसे काम नहीं कराएंगे। इसको बोलते हैं स्किल विल मैट्रिक्स। हाँ? स्किल का मतलब है कार्य कुशलता, विल मतलब इच्छा शक्ति। हाँ? काम करना आता है और काम करना भाता है, जब इन दोनों का कॉम्बिनेशन बन जाता है, Maharaja Agrasen बोले बहुत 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 पैसा आता है। और सरप्राइज ये हुआ कि ऐसा एक भी आदमी नहीं मिला जिसके अंदर ना इच्छा है ना क्षमता है, क्योंकि लोग खुद ही काम करने आना चाहते थे, तो उनका कमिटमेंट लेवल भी था, और वो इतने कमिटेड थे। सभी लोगों को उनके कार्य क्षमता और इच्छा के हिसाब से उनको कार्य दिया। इसको बोलते हैं स्किल विल मैट्रिक्स। अब फायदा ये हुआ कि पैसा अपने राज्य से बाहर भी नहीं जा रहा था, अपने ही राज्य के लोग डेवलप हो रहे थे, अपने ही अंदर अपने ही एम्प्लॉयज, अपने ही खुद के लोग काम कर रहे थे और वो अपना ही राज्य बढ़ने लगा, जिसको मेक इन इंडिया बोलते हैं आज हमारे भारत के अंदर के भाई हमारे देश के अंदर ही manufacturing होती रहे, made in India, make in India, और जिससे प्रोग्रेस और ज़्यादा होने लगी। इसके बाद इन्होंने देखा कि कुछ लोग ज़्यादा प्रॉस्पर कर रहे हैं और उनको कैपिटल की ज़रूरत है, तो उन्होंने टैक्सेस जनरेट करके कैपिटल इन्वेस्ट करना शुरू किया, जैसे स्टार्टअप्स में कई देश इन्वेस्ट करते हैं। स्टार्टअप स्कीम जैसे इसराइल की है, अगर आप में दम है तो देश ही आपको पैसा दे देगा, गवर्नमेंट आपको पैसा दे देगी। तो इनकी गवर्नमेंट थी, इन्होंने कई business से पैसा देना शुरू कर दिया। तो इन्होंने मॉडल क्या बिल्ड किया, ये देखना कि किसको मुझे मैनेज करना है, किसको मुझे कोच करना है, किसको मुझे डेलीगेट करना है, किसको सपोर्ट करना है, किसको मेंटर करना है, किसको डायरेक्ट करना है। तो मैन पावर को उसी के हिसाब से इन्होंने एंगेज किया और उनको बोला कि अपने प्रॉफिट्स को वापस री इन्वेस्ट करना शुरू करो, उस तभी प्रॉफिट आएगा। और अपनी क्या प्राइसिंग रखनी, क्या पोजिशनिंग रखनी है, सारे स्टार्टअप ये डिकोड नहीं कर पाते जो आज डिकोड नहीं कर पाते, जो उस टाइम पर इन्होंने सिखाया। Maharaja Agrasen एक अद्भुत business कोच थे। कोई भी आदमी आता था उसको business के थ्रू उसकी प्रॉब्लम सॉल्व कर दिया करते थे। कोई समस्या इनके पास लेकर के आओ। उन्होंने financial planning analysis, costing, pricing सिखाया। मैं बताता हूं हुआ क्या, जब वो भीषण आग लगी थी तो बहुत सारे घर जल गए थे, कई लोग भी मारे गए, इसमें कई औरतें आदमी मारे गए। तो इसका असर ये आया, उस असर को समझाने से पहले मैं कहानी समझाता हूं आपको। हुआ यह कि कुछ लेबर जो थी उनको जब दिन में फैक्ट्री में खाना दिया जाता था तो जो चार रोटी खाता था वो बारह रोटी खाने लग गया। लोग हैरान, ये चार रोटी खा रहा है, बारह खा रहा है। तो जाके Maharaja Agrasen को शिकायत लगाई। Maharaja Agrasen बोले यार खाने पे तुम क्यों सवाल जवाब कर रहे हो, खाना खाने दो। बोले दिक्कत यह है कि बारह रोटी खाने के बाद वो सो जाता है, काम नहीं करता। तो Maharaja Agrasen गए, बोले चेक करो ऐसा क्यों रहा है भाई, फिर ये तो बात गलत है। तो उनके मंत्रियों ने भी कहा चेक करना चाहिए। तो जब उन्होंने बात करना जरूरी समझा, लोगों से गए, बात किया, उन्होंने कुछ ऐसी लेबर को बुलाया, तो पता चला कि मजदूरों से मालूम चला कि जो लोग ज़्यादा खाना खा रहे हैं ये वो लोग हैं जिनकी बीवियां मर गई हैं, उनको रात को खाने को नहीं मिलता, सुबह नाश्ता नहीं मिलता, उनको दिन में जब अपनी फैक्ट्री में खाना मिलता है तो सारा का सारा एक साथ खा जाते हैं, तीन बारी का खाना।